हेलो फ्रेंट स्वागत आप सभी लोग का इंडियन क्लाइंग के आज की इस ने वीडियो में फ्रेंट सो जाना की तरह हम फिर से आप सभी लोग के लिए एरलाइन से ट्रेवल से जुड़ी हुई कुछ बहुत जरूरी और काम की ख़बरों को लेकर आ चुके हैं तो बिने कि by वेक्सिन काविट सिल्क एप्रूबल दे दिया है यांनि काविट्स वेक्सिंघ अब यूग के में अप्रूबड है लेकिन यहां पर अभी यूग्ई की गवर्मinned की तरव से भारती से लिए कौरेंटिन के नियमों को ख़तुश्य मुकर्य को कि नहीं किया गया है तो आब उसको वहाँ पर भी quarantine में रहना पड़ेगा इसको लेकर यहाँ पर भारत सरकार ने नराजगी दिखाई थी कि UK की गौर्मेंट ने भारतिय वैक्षिन कोविट सिल को अप्रूबल नहीं दिया है तो बीते कल यहाँ पर एक notification के माध्यम से UK की गौर्मेंट ने कोविट सिल वैक लेते हैं जिन देशों में आप इस समय ट्रावल करके जा सकते हैं तो फ्रेंट आपको पता देए कि इस समय भारत में जैसे कोरोना वारस के केसिस काम हो रहे हैं और भारतियों को काफी बड़े लेवल पर वैक्सिन लगाई जा रही है जिसके बाद दुनिया के कई सारे दे लेंड इसके अलावा यहां पर और भी कई सारे देश हैं जिनमें हैं यूएई और इस्पेन माल्दिव जर्मनी टर्की फ्रेंट से सारे देश हैं जो कि अभी हाल फिलाल में ही भारतियों के लिए अपनी फ्लाइटों को खोले हैं और यदि आप इन सब ही देशों में ट्र वारिंटीन में रखा भी जा रहा है तो एक बार आप ट्रेवल करने से पहले उन देशों के ट्रेवलिंग के नियमों को एक बात ध्यान से पढ़ लें फिरंट आगे बढ़ते हैं और अगली अप्डेट यहां पर मलेशिय को लेकर जान लेते हैं आप मैं सब्सक्राइब लोग मलीसिया को लेकर सवाल कूछ रहे तो यहाँ पर आपको को बता देगी अब जो अबादए को क्रोण व senza dl Łag hip के साथ इसके साथ मैंगी बताया है कि उन्होंने एḡ Architecture आबादी कोstyle in लगा दी है और इस के लावा यह आकड़ा यदि 90% तक पहुंच जाता है तो मलेशिया की गवर्मेंट जो है अपने और भी दूसरे आइलेंड को टूरिस्स लोगों के लिए ओपन कर देगी यानि की टूरिस्स जो है वह मलेशिया के लोकल आइलेंड पर भी ट्रैवल करने के लिए जा पाएंग कुछ हपते कुछ महीनों में दुनिया के दूसरे देशों के लोगों को सिंगापूर में आने खहनों मतित दे पाएगी और यहां पर कई सारे देशों से बातचीत कर रहे हैं जहां पर कॉरेंटीन फ्री ट्रैवल भी शुरू किया जा सके लेकिन बात करें आप भारत की तो हैंने का फैसर ले लिया है इससे वह देर देशाटी 22 सितंबर की धी लेकिन 22 सितंबर से और राटों कैनड़ की एरॉध की हेंड्या सब्सक्राउ्ट को अपरेट किया और जिसके बाद आप यह फैसल लिया गया है कि रेगुलर बेसिस पर फ्लाइटों को 27 सितंबर से चालू किया जाएगा फ्रेंट्स अगली और आखरी अपडेट यहां पर भारत में कोरोना वाइरस वैक्सिन को लेकर जान लेते हैं आप बतादे कि भारत में कोरोना वाइरस वैक्सिन जिसका नाम कोविट सिल है इस समय यदि आप कोविट सिल वैक्सिन लगाते हैं तो उसके लिए आपको कम से कम 84 डेज का वेट करना पड़ता है जिसके लिए यहां पर भारत सरकार ने जानकारी दी है कि आप इसकी जो डेट है उसको कम करके एक मही जा सकता है यानि कि आप एक महीने के भीतर भीतर वैक्सिन के दोनों रोज ले पाएंगे इसके लावा फ्रेंट्स यहां पर यह भी जानकारी सामने आ रही है कि अब बहुत ही जल्दी भारत में बच्चों को भी वैक्सिन लगनी सुरू हो सकती है जिन बच्चों की उमर 12 स खबर समय पर मिलती रहे है